मुरादबाद में आगामे त्योहारों को लेकर पुलिस प्रिश्चासन द्वारा समाज में शांती ववस्था कायम रखने के साथ COVID-19 गाइडलाइन का पालन करने के लिए अपील की जा रही है सभी थानाच शेत्रों में बैचक कर सभी से सयोग मांगा जा रहा है मुरादबाद के सिविल नाइन इस्तर पुलिस लाइन में शांती समीती की बैठक आयोज़त की गए जिसमें वरिष्ट पुलिस अधिक्षर पवन कुमार के साथ जिलादिकारी शेलेंडर कुमार सेंग सभी दर्मगुरों के साथ शहर के गड़माने व्यक्ति भी मौजूद रहे सभी ने ये कहा कि पिछली वर्षों में हम सम्मिल जुल कर इस पर को मनाते आए हैं आगे भी ऐसे ही कारेजारी रहेगा जिलादिकारी शेलेंडर कुमार सेंग ने सभी से अपील की है कि कोरोना वारस की चेन तोड़ने के लिए सभी लोग कोविट-19 गाइडलाइन का पारन करें सब्सक्राइब को देखते हुए सबका इम्मत सब्सक्राइब को फालोग करेंगे और श्रिष्टिकरत रखते हुए आज की बैठक में नेरे लिया गया है जो इदूला जहा की नमाज है वोग दिगाह में नहीं पढ़ी जाएगी लोग अपने अपने घरों में नमाज पढ़ेंगे या जो घर के पास की मस्चीद है सोसल डिस्टंसिंग को ठान रखते हुए जो सासन के गाई लाइन से उसको ठान रखते हुए पास के मस्चीदों में नमाज पढ़ सकते हैं इसके अलामा जो पुर्बानी होगी और पुले अस्थानों पर रही की जाएगी जो मीट है उसको शुरक्षित रूप से ले जाए हों जो मंदीर होंगे उसमें साफना भाईयार की संशित ब्रवस्ता कराई जाएगी जिससे अगर कोई द्रकाल करने आता है बगवान के मंदीरों में वहां पर संशित ब्रूप से पारफ से पारफ किया जाए जाए और हाँ अपने अच्छी बात है यहां चो लोगी उपस स सामने आपकोस किया है कि यह सी प्रूप से जो फासन देगाई नहीं से अगा सब्दन सब्दन के जा है